Welcome back to my channel Vipnik Lifestyle. तो आज मैं बनाने वाली हूँ M Cain. तो मैं कल स्मार्ट पॉइंट गई थी तो वहाँ से मैं M Cain लेके आई और ये मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। देखो यार, कभी मैंने ये सब ट्राई नहीं किया है क्योंकि मन ही नहीं होता है, लेकिन इस बार क्या होता है ना, मन होता है कि वीडियो बनाने में मज़ा आता है सबसे ज़्यादा, खाने से ज़्यादा मुझे वीडियो बनाने में और आप लोगों के साथ शेयर करने में आता है। तो चलो जल्दी जल्दी हम लोग ना M Cain बना लेते हैं, देरी नहीं करते हैं। इस पैकेट को अभी फाड़ लेते हैं। और मेरे पति बोल रहे थे ना एकदम से मत फाड़ना, कैंची से अच्छे से प्यार से फाड़ना। फिर मैंने इसको प्यार से फाड़ा और एक एक करके निकाला और ऐसे है कुछ बॉल्स टाइप के बने हैं। तो देखते हैं कैसा लगता है। पहले तो कभी खाया नहीं है, अभी खा लेते हैं और आप लोग को भी बताते हैं कि ये खाना कितना टेस्टी है, कितना <laughs> बेकार है। तो अभी मैं ना इसको फ्राई करूँगी, डीप फ्राई करना है। तेल गरम हो गया है और सुबह मैंने पापड़ बनाया था तो इसी उसी कढ़ाई में मैंने बना दिया है इस M Cain को। तो यहाँ पे ना दिया है इंस्ट्रक्शन कि कैसे कैसे बनाना है आपको। इजी है, बस वही गरम तेल में ही छोड़ देना है और आपका बन जाएगा दो तीन मिनट में ही। तो मैंने काफ़ी सारे छोड़ दिए हैं गरम तेल में और अभी मस्त बनेगा। थोड़ा ना छीट रहा था, मेरे को डर लग रहा था बहुत कि ये बस ज़ोर ज़ोर से ना छीटे, छोटा छोटा छीट रहा था। तो देखो मोस्टली हमारा जो M Cain है वो बनके रेडी होने वाला है और बाहर का मौसम काफ़ी मस्त है, आजकल तो काफ़ी अच्छा धूप निकल रहा है। और मैंने सबको बुलाया खाने के लिए, राकेश को बुलाया, उसके बाद गोपी को बुलाया, शिवा है, तो सबको बुलाया मैंने। कुछ भी मैं खाती हूँ ना तो सबके साथ मिलजुल के खाते हैं। इसमें जो खाने का जो टेस्ट है ना वो ज़्यादा बढ़ जाता है, चाहे वो चीज़ ख़राब हो या फिर टेस्टी ना हो, लेकिन फिर भी हम बात करते करते कब ख़त्म हो जाता है पता नहीं चलता है। तो M Cain बन के रेडी हो गया है और इसका प्राइस जो है ना डेढ़ सौ रुपये का था और डेढ़ सौ रुपये का बीस पीस मिला था हमें। तो हम सोच रहे थे यार इतना महंगा है और इतना कम दिया, बताओ। तो देखते हैं कि कैसा लगता है, डेढ़ सौ रुपये हमारा वसूल है कि नहीं। एक ना फ्राई नहीं हुआ था अच्छे से, तो फिर मैंने अगेन इसको फ्राई किया। तो अभी शिवा तो गया है कॉलेज, उस वो आएगा उसके बाद मैं उसके लिए आ, बना के दूँगी। चार पाँच उसके लिए भी रख दिया है। अभी गोपी आएगा, गोपी के लिए भी मैंने रख दिया है। अभी बस हम तीन जने के लिए यही है, तो इतना हम खाएंगे अभी। और गाइस क्या ही बताऊँ, बहुत टेस्टी था, बहुत ही ज़्यादा। मेरे पास ना ये कुछ सॉस बचा था, हम लोगों ने गार्लिक ब्रेड मंगवाया था घर में, तो फिर उसी के साथ काफ़ी सारा सॉस दिया था, तो तो मैंने रख दिया था। और इसके अंदर ना देखो चीज़ है और आलू है, तो इसको चलो खा के देखते हैं। बहुत टेस्टी था सीरियसली, डेढ़ सौ रुपये वसूल हो गया। लेकिन गाइस ना क्वांटिटी बहुत कम था, बट बहुत टेस्टी था, बहुत ही ज़्यादा।